हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। और साथ पे आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टा में फॉलो कर सकते हो। सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, राइट। तो बढ़ते हैं हमारे आज के आ, एक मल्टीबैगर पेनी स्टॉक की तरफ। डेफिनेटली अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो डेफिनेटली आपको एक मल्टीबैगर रिटर्न ये देके जा सकता है। तो मैं किस पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ कर रहा हूँ देख लेते हैं चार्ट के माध्यम से और एक बार देखेंगे इसके प्रॉफिट एंड लॉस, राइट। जी हाँ दोस्तों, जिस पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ थोड़ा उसके बारे में आपको बता देना चाहता हूँ। बेसिकली ये लीडिंग कंपनी है अपने सेक्टर की और साथ में साथ में ये धागों का काम करती है, धागों का मैन्युफैक्चर करती है, राइट। तो भाई धागे की कंपनी होने के बावजूद भी करोड़ों की कंपनी है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक में हम इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, राइट, क्योंकि company is a profitable company. मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, राइट। तो लेके चलता हूँ स्टॉक के वैल्यूएशन की तरफ, किस स्टॉक का नाम क्या है, राइट, वो भी एक बार हम देख लेंगे और देखेंगे कि कंपनी के करंट पी एंड एल कैसी है और प्रॉफिट एंड लॉस कैसा है और फ्यूचर कैसा रह सकता है। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने स्टॉक का नाम आपके सामने स्क्रीन में खोला हुआ है। जी हाँ दोस्तों, जिस पहले स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ स्टॉक का नाम ट्राइडेंट है, जो ₹13 के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, ये स्टॉक टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से अगर आप ₹11 के आसपास एंट्री करते हो तो आपको एक अच्छी जैकपॉट ये स्टॉक बन सकता है। मुझे लगता है ये डेफिनेटली आपको ₹11 दिखा सकता है। तो अगर आप चाहो तो स्टॉक को वेट कर सकते हो एक कंफर्मेशन का। अगर स्टॉक ₹11 के आसपास आता है तो आपको एक अच्छा प्राइस मिल सकता है। तो डेफिनेटली अगर आप वेट कर सकते हो तो वेट कीजिए ₹11 के आने का। मैं खुद स्टॉक को ₹11 के आसपास बाय करूँगा, ठीक है, क्योंकि चार्ट में मुझे संकेत मिलने के ₹11 आ सकता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ। अदरवाइज़ अगर आपको बाय करना तो आप बाय करके चल सकते हो, क्योंकि आपका पैसा है। हमारा हमारा काम आपको गाइड करना होता है कि कौन सा स्टॉक लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। अगर आप स्टॉक मार्केट में बिगिनर हो तो डेफिनेटली आप सबसे पहले तो भाई अपना कैपिटल को बचाओ, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करो, ट्रेडिंग मत करना, ठीक है। ट्रेडिंग करने के लिए आपको कम से कम पाँच पाँच से चार साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है, उसके बाद आप कर सकते हो। और इन्वेस्टमेंट के लिए आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है, आपको सिर्फ कैपिटल चाहिए होती है। तो अभी आप सिर्फ इन्वेस्टमेंट करो, बाद में आप ट्रेडिंग कर सकते हो जब आपको एक अच्छा हेल्दी एक्सपीरियंस हो जाए स्टॉक मार्केट में, ठीक है भाई। तो अब दोबारा बैक टू स्टॉक की तरफ आते हैं। तो अगर चार्ट की मैं बात करता हूँ, मंथ का मैं चार्ट आपको दिखा देता हूँ एक बार इसमें, ठीक है। मंथली स्टॉक में क्या चल रहा है, कैसे इसका बिहेवियर है चार्ट पैटर्न का, एक बार वो आप जान लो तो आपको आसानी होगी स्टॉक के बारे में समझने में। तो दोस्तों आपको स्क्रीन में दिख सकता है स्टॉक का एक मंथ का चार्ट। एक मंथ के चार्ट पर स्टॉक ने पंद्रह रुपये पचहत्तर पैसे का हाई लगाया है, ठीक है, वहाँ से गिर के स्टॉक नीचे आ रहा है। और दोस्तों अगर बात करते हैं स्टॉक के सिक्स मंथ की चार्ट की, तो दोस्तों आपके सामने सिक्स मंथ का चार्ट अभी ओपन हो रहा है।
तो दोस्तों सिक्स मंथ के चार्ट में आप देख सकते हो स्टॉक ने सात रुपये से ऑलमोस्ट जंप मारी है पंद्रह रुपये के, मतलब ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट आया है। तो दोस्तों देखिए जब भी एक अच्छी रिटर्न आपको ऑलरेडी स्टॉक दे रहा है, राइट, मतलब एक स्टॉक सात रुपये से पंद्रह रुपये हो गया, पैसा डबल हो गया, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको करना क्या होता है, जब भी आपको पैसा आपका डबल हो जाए या किसी ने स्टॉक को बाय किया है या दोबारा एंट्री करना चाहते हैं तो स्टॉक को कभी चेज़ मत करो, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि मैं इसको यहाँ बाय कर लूँ, नहीं, आपको स्टॉक को चेज़ नहीं करना, आपको स्टॉक को बाय करना सपोर्ट के आसपास, या तो सपोर्ट के आसपास बाय करो या एक देसी तरीका होता है, आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाना आना चाहिए, लो से हाई में फिबोनाची रिट्रेसमेंट करो और 50% के आसपास आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। मतलब पंद्रह रुपये और सात रुपये का लो है मान लीजिए अगर, तो इन दोनों का आप 50% निकाल लीजिए, जो निकल के आता है ग्यारह रुपये ही निकल के आता है, ठीक है, अगर मैं गलत नहीं हूँ, हाँ साढ़े दस रुपये के आसपास निकल के आता है। तो यही प्राइस साढ़े दस रुपये और ग्यारह रुपये एक अच्छा बॉटम आउट प्राइस है स्टॉक के लिए, जहाँ पर हम एंट्री कर सकते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है भाई। तो दोस्तों देख सकते हैं ऑलरेडी ये एक मल्टीबैगर स्टॉक है, ठीक है। लॉन्ग टर्म में स्टॉक ने थोड़ा आपको डाउन स्लाइड दिखाया है, लेकिन भाई एक लंबे समय तक स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में जा रखा था। देख सकते हो 2005 के का मैंने चार्ट खोला हुआ, 2001 भी आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। मात्र 50 पैसे का स्टॉक था और आज की डेट में दोस्तों देख सकते हो उसकी जो वैल्यू है ऑलमोस्ट पंद्रह रुपये और चौदह रुपये के आसपास है। मतलब ऑलरेडी स्टॉक एक मल्टीबैगर स्टॉक है, इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको उन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करनी है जो ऑलरेडी मल्टीबैगर बन चुके हैं। आप उन स्टॉक को इन्वेस्टमेंट करोगे जो ऑलरेडी पेनी स्टॉक बन चुके हैं तो डेफिनेटली आपका पैसा डूब भी सकता है, राइट। मैं भी आपको खुद पेनी स्टॉक इन्वेस्टमेंट करने के लिए देता हूँ, लेकिन मैं आपको हमेशा बोलता हूँ आप हमेशा टू परसेंट का रूल यूज़ करो अगर पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। टू परसेंट का रूल होता है जो भी आपकी सैलरी है उसका दो परसेंट हर महीने इन्वेस्ट करो पेनी स्टॉक में जो एक रुपये से नीचे ट्रेड कर रहे हैं, राइट। लेकिन यहाँ आता है थोड़ा अलग सिनेरियो, क्योंकि स्टॉक का प्राइस अभी दस तेरह रुपये और दस रुपये के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो two percent of your capital, जो भी आपकी कैपिटल है जो आपने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रखी है, ठीक है, वो आपकी सैलरी का पार्ट है और ये आपका कैपिटल का पार्ट है। समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? अगर समझ पा रहे हो तो नीचे कमेंट करो और लाइक लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही देते हो, मुझे पता है, ठीक है। तो डेफिनेटली भाई चार्ट के हिसाब से स्टॉक काफ़ी मुझे पसंद आ रहा है, ठीक है। देख सकते हो ये सपोर्ट एरिया है, यहीं सपोर्ट एरिया के पास हमें स्टॉक को बाय करना जो निकल के आता है ग्यारह रुपये के आसपास। तो ग्यारह रुपये के आसपास डेफिनेटली स्टॉक को हम बाय करके होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने एन एस सी में डेटा खोला हुआ है, रोजाना करोड़ों क्वान्टिटी लोग घर लेके जा रहे हैं, सब छब्बीस मार्च का डेटा है, ठीक है। अगर बात करते हैं कितनी क्वान्टिटी ट्रेड हुई और कितने क्वान्टिटी लोग घर लेके गए, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में ऑलमोस्ट एक करोड़ से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड की गई थी और उसमें से 65 लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, पैंसठ लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, 57% निकल के आता। तो रोज़ाना यही सीन चल रहा है, रोज़ाना 50% 40% की क्वांटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं। डेफिनेटली भाई आपको भी कुछ ना कुछ इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अगर इतने बड़े आ, वॉल्यूम में स्टॉक को बाय किया जा रहा है और होल्ड किया जा रहा है। तो डेफिनेटली आप भी एक बार देख सकती हो। अब लेके चलता हूँ स्टॉक के करंट पी एंड एल की तरफ, करंट वैल्यूएशन की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कंपनी के बारे में खोला हुआ है, देख सकते हो इसकी रेवेन्यू भी देख सकते हो दोस्तों, जो आपको मैंने बताया धागे से ऑलमोस्ट 26% के आसपास की, की रेवेन्यू आती है। मतलब ऑलमोस्ट बोल सकते हो कि भैया एक अच्छी खासी ये कंपनी है, N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है, और क्या चाहिए, ठीक है। मार्केट कैप भी 69 करोड़ के आसपास का, 6900 करोड़ के आसपास का है, ठीक है। और देख लेते हैं कंपनी में क्या है दोस्तों, देख सकते हो कंपनी लगातार आपको डिविडेंड दे रही है 2% के आसपास, ठीक है, मोर देन 2% निकल के आता है डिविडेंड, बढ़िया है दोस्तों। और दोस्तों नीचे लेके चलता हूँ दोस्तों, देख सकते हो आप कंपनी ने हाल फिलहाल के दिनों में डेट रिड्यूस किया है। जी हाँ दोस्तों, अच्छी बात है, कंपनी अपने प्रॉफिट से आपका जो कंपनी में कर्जा है उसको कम कर रही है। तो डेफिनेटली अगर इस कंपनी डेट फ्री हो जाती है तो डेफिनेटली एक अच्छा साइन होगा लॉन्ग टर्म में। और जैसे मैंने आपको बताया कंपनी डिविडेंड दे रही है और मालिकों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है लास्ट क्वार्टर में। और क्या चाहिए भैया, जब मालिक ही इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इससे बड़ा साइन नहीं हो सकता कि स्टॉक का प्राइस रॉकेट हो सकता है। अगर बात करता हूँ कंपनी के प्रॉफिट की, तो दोस्तों देख सकते हो आपके सामने मैंने दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट खोल रखे, सेल्स देखिए दोस्तों कंपनी की 1300 करोड़ के आसपास की सेल्स थी, ठीक है। अगर इन नेट इनकम की बात करता हूँ, नेट प्रॉफिट की बात करता हूँ दोस्तों देख सकते हो 112 करोड़ का प्रॉफिट था, ठीक है। तो लगातार कंपनी के क्वार्टरली बेसिस में जो प्रॉफिट है लगातार बढ़ रहे हैं और पहले मात्र 10 करोड़ और 40 करोड़ का प्रॉफिट होता था और आज की डेट में 100 करोड़ से ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों क्या चाहिए कंपनी को, डेफिनेटली रडार में रखो यार। अगर बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, मैं आपको एक बार पैटर्न दिखाता हूँ किस किस का पैसा स्टॉक में लगा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो मालिक है उनकी जो होल्डिंग है 73% के आसपास होल्डिंग है। तो दोस्तों 73% जोक नहीं होता, बहुत बड़ा नंबर होता है, ठीक है भाई। और दोस्तों देख सकते हो लगातार मालिक अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, पहले 67% के आसपास होल्डिंग थी और आज की डेट में 73% निकल के आता है। बाकी छोटा मोटा डेढ़ परसेंट के आसपास एफ I I का पैसा लगा है और बाकी जो पब्लिक है हमारी वो, वो है आपकी 22% के आसपास, 23% के आसपास, जो बहुत कम है। जैसे मैंने आपको बताया ना, अगर 20% और 25% के बीच में आपका जनरल पब्लिक रहता है तो ठीक ठीक स्टॉक ठीक माना जाता है लॉन्ग टर्म के लिए, और जो ये फुलफिल कर रहा है उसके हिसाब से तो भाई डेफिनेटली कंपनी के प्रॉफिट के हिसाब से, शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से और डेट लगातार रिड्यूस हो रहा है तो भाई हम स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। तो आपको याद होगा मैंने वीडियो के शुरू में बोला था कि स्टॉक मुझे ग्यारह रुपया लगता है कि अगर आता है तो डेफिनेटली स्टॉक आप बाय करके चल सकते हो। मैंने आपको बता दिया कि ग्यारह रुपये का सपोर्ट एरिया है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये ग्यारह रुपये क्यों आएगा। दोस्तों देख सकते हो एक फ्लैग पैटर्न का एक फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। इसको आप ड्रॉ कर सकते हो, हाई से हाई मिलाओ, लो से लो मिलाओ। दोस्तों देख सकते हो लगातार ये स्टॉक इसी को रजिस्टेंस लेके काम कर रहा है और इसने एक बार इसको नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया और मुझे लगता है कल देखते हैं कि जब भी मार्केट ओपन होती है अगर ये ब्रेक कर देता है डेफिनेटली आपको फिर ग्यारह रुपये का टारगेट भी दिखा सकता है, ठीक है। तो भाई ध्यान रखना, अगर स्टॉक आपको ग्यारह रुपये के प्राइस में दिखता है तो आप वहाँ पर स्टॉक को बाय करके चल सकती हो। ग्यारह रुपये क्यों दिखाएगा, क्योंकि स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, डेफिनेटली ये रेंज अब ब्रेकआउट हो सकता है नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ ब्रेक डाउन हो सकता है, माफ़ी चाहना, ब्रेक डाउन हो सकता है नीचे की तरफ। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को रडार में रखो। अगर आपको ग्यारह रुपये के आसपास मिलता है ये पेनी स्टॉक, डेफिनेटली आपको लखपति तो बना सकता है अगर आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हो, ठीक है भाई। चलो बाय बाय।